हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब स्वागत आप सभी का कॉमिक वाल चैनल पर तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं किंग कॉमिक्स में फ्रिल सीरीज की एक और कॉमिक्स जिसका नाम है छोटा चेतन फ्रिल सीरीज छोटा चेतन लेकक तरोड खुमारवाई कला निर्देशन हनीफ अजर संपादक विवेक मोहन ये कहानी ना तो किसी भूत प्रेट को आधार बना कर लिखी गई और ना ही इसमें किसी जादू टोने या तांतरिक मांतरिक शक्तियों को डरावने अंदाज में पेश किया गया ये कहानी एक भेहत मासूम बारा वर्षी नीली आँकों वाले बच्चे की जिसका अपरिवक मस्तिश्क बाल सुलब गुस्से से भरा है और जब ये गुस्सा कुछ खौफनाक प्रतिशोदात्मक शैतानियों को जन्द देने लगता है तो पैदा होती हैं मुसीब्तें परिवार, मा, बाप और बच्चों से जन्द मोता इस शब्द परिवार का और जिस परिवार की ये कहानी है उसमें शामिल है आनंद, शीतल, सचिन और छोटा चेतन एक दुरगट ना में बेहन और उसके पती की मौत के बाद शीतल उसके एकलोते बेटे सचिन को अपने हैं ले आई हाला कि आनंद को ये बात नागवार ही गुज़िती थी, मगर शीतल की जित के आगे खामोश रह गया था वो सचिन शीतल को आउंटी कहता था और शीतल भी उस पर चेतन से अधिक ध्यान देती थी ताकि उसे मा की कोई कमी महसूस नहोने पाए और आज हैपी बर्ड जे टू यू, हैपी बर्ड जे टू यू सचिन तुम लोग अब मनाते रो जनम दिन, मुझे एक जरुरी काम याद आ गया है अरे मगर आउंटी, अंकल मेरे जनम दिन का केक खाइब नहीं चले गए उन्हें कोई जरुरी काम याद आ गया होगा सचिन, ये देखो, ये तुमारे लिए ये क्या है आउंटी, तुम खुदी कपड़ा उठा कर देख लो और कपड़ा हटा दी खुशी से चीक पड़ा सचे किर्किट किट, याहू तुम्हें किर्किट खेलने का बहुत शौक है न सचे थैंक्यू, थैंक्यू अंटी चला चेतन, इसी खुशी में आज वीडियो पार्लर चलेंगे जाओ चेतन दो आर से बाहर निकलने से पूर चेरे पर गंबीर भाव लिये तटका चेतन मा, मेरे जनम दिन पर तुम मुझे केवल डॉल्फिन पीक घुमाने लेगी थी तो क्या हुआ, ये किर्किट किट तो तुम दौनों के ही काम आईगी न अब जल्दी जाओ ऐसे अफसरों पर अत्यंत गंबीर हो जाता था जेतन लेकिन आज ये गंबीरता कुछ अधिक थी कॉमिक्स टीवी खेल कूत के अलावा भी बच्चों को एक हच शौक अपनी और आकशित करता है वह वीडियो गेम्स वीडियो पालरों में लगी ये भीड इस बात का सबूत है मारो, उसे मारो, वो निकला जा रहा है तुम धूम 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 उफ निकल गए पांस सौंखाथ से निकल गए बच्चों में कहीं उतेजना थी तो कहीं निराशा तो कहीं परतिविस वर्दा मैं जीत क्या, मैं जीत क्या, याहू और शेतन, अब शाट के मदावी कार रेस का एक गेम और खेलने के लिए तुम मुझे एक सिक्कत होगे ओके और उत्तेजिस सा हुआ सचे ने इस बार पहले से भी अधिक अंग बना लेने को आतुर दिखाई पड़ रहा था और इधर हार के अपमान से सुर्ख चेतन की नीली आखों में कई भाव आ जा रहे थे पुरसत और मनोरंजन के उन्छणों के पुष्चात दोड़ चली उनकी साइकले चेतन कार रेस गेम के लिए कड़े अब ब्यास की ज़रूत है तुम चाहो तो गुस दुनों बाद मुझे भी अधिक स्कोर खड़ा कर सकते हो तब ही तेज गुर्राटों से दौनों के कान कड़े हो गए और चेतन स्पीड बढ़ाओ कुत्ता मारे पीछे दौड़ा आ रहा है पाँ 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 पैडल पर और तेज तेज चले दौनों के पाउँ कुत्ता हमसे अधिक तेज गती के साथ हमारी और आ रहा है कडाके की सर्दी के बावजूद पसीने से तर्बतर हो गए थे दौनों के चरीर चेतन सामने रेलिंग है उस पर चड़ना होगा वरना ही कुत्ता हम तक जल्दी पहुँच जाएगा जबरदा डंग से दौनों ने साइकलों को ब्रेक लगाए परड़ाम सरूद चेतन धड़ाम से सड़क पर आगिरा और धै की अधिकता थे चीक पड़ा सचित चेतन चेतन चल्दी चल्दी खड़ो और फिर आनन फानन में दौनों रेलिंग पर चड़ते चले गए पच गए दौनों के गले इतने सूख गए थे कि कांटे से चुप रहे थे ओ ये ये तो फाड़ी डालता पागल हो गया लगता ये पागल कुत्तों में यह असी प्रवर्ती जनम ले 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 थे कि किसी पर भी गुर्रा कर जपट पड़ते हैं इधर अपनी कौन ही से टपकती खून की बूंदों को हाथ से साफ करते चेरे पर अजीब सिभाव थे अगले दिन आउंटी चेतन का है आज हमारे मैच की प्रेक्टिस है देर हो रही है मैं चेतन को बलाने आया हूँ चेतन वह तो चिल्डर्ण पार्क किया है दोड़ चली सचन की साइगे चिल्डर्ण पार्क की द आखों में और टाट का वैत उपड़ा हटा दी धैशात नाख धंग से चीख पड़ा सचिन ओ गौड उफ यह जब इसे तुमने मारा चेतन हाँ इस तीर से ओ गौड यह तुमने क्या किया लेकिन चेतन अधिक कुछ नहीं किया केवले से इसकी गुस्तागी की सदा दिये अपनी साइगिल के और बढ़ते चेतन के ओटबा बढ़ी हिंसक मुस्कान नित्ति कर रही थी थागा सा खाड़ा रह गया था सचिन चेतन ने यह खूनी हरकत परतीशोत से प्रेरित होकर की है क्योंकि कल चेतन को इस कुत्ते की वज़े से चोट लग गई थी मगर यह हिंसक परवर्थी ठीक नहीं है और उस दिन रोमांच के तेशोर से गूंज रहा था प्लेगराउंड सिक सर सिक सर इसकूल के ही दो टीमों का मैच चल रहा था और इसी पल हताश हो गए बल्लेवाजी कर रहा ही टीम के प्रशन सक बच्चे आउट उफ आउट और अब जो कदम क्रीज की और बढ़ रहे थे वो थे चेतन के चेतन चेतन के किरकिट के एक अच्छे खलाडी की रूप में प्रसित साथ चेतन बल्लेव आजे के लिए अपने नंबर की प्रदीक्षा करते सचिन के दिल में भी हिलो रहे ले रहा था रोमांच का तूफान अपनी टीम को जिताने के लिए चेतना जरू कुछ कमाल करेगा और उस खुबसूर नन्नी सी मुस्कान और जादू भरे शब्दों ने चेतन गुपल बर क लगी गची ओर बड़ी लेकिन कि ठाघ ओओट क्लीन बोर्ड आओट जीरो जीरो है यह जीरो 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 जेतन जीरो रिचाख जीरो जीरो चेतन जीरो और इधर अपमान के अनुबूती से लाल हो रहा था चेतन का चेहरा और लाल नीली आखों में खिचने लगी थी कून की डोरियां हिम लेक यानी बर्व से आचादित जीर शीत काल में जिसकी जलिये सदर परिवर्तित हो जाती है बर्व की सक्त परत्न और सैलानी उस प्रकरतिक सौंदर का आधन आनन लेने वहाँ पहुँशने लगते हैं और यह वह स्थान था जहां से आगे जाना निशेत था खत्रा बर्व की सतर नर्म हो सकती है आगे ना जाए धन्यवाद बर्व की इस मोटी परत पर किलकारियां गूँच रही थी संड राइट पबलिक स्कूल के बच्चों की भी समलकर सजेंट मुँ मत्रवा वैटना इस्कैटिंग का चैंपियन रह चुक हो रिचा तुम अपने फिक्र खरो अरे चेतन तुम आगे ले क्या कर रहे हो आओ मेरे साथ बरव पर फिसलो और तब ही चेतन का हाथ थामनिया वहाँ से गुजरती रिचा ने अरे रहे रुको चेतन मेरा हाथ मेरा साथ फिसलो न इसी बल गूँच उटी कई खिलकलाटे हाहा अरे बरव की धर्टी पर चलना तो सीख लिया होता नीनी आँखों में उतरने लगी वही सुरक रेखाएं और फिर बर परतेजी के साथ फिसला छोटा चेतन अरे वह ये तो छुपा रुस्तम निकला चेतन रुको चेतन न अबास की तरह जबटका रिचा की कलाई अपने हाथ में दबोच ली थी ओ चेतन आयम सौरी मेरी वेज़े से तुम गिर गए अरे तीरे तीरे हम मुझे गिर चेतन और इदर सचन का दिमा भग से उड़ा जा रहा था चेतन रुक जाओ उदर खत्रा है चेतन इसी पल चेतन के उसाथ ने जबटा जटका खाया जिसमें थाम रखा था रिचा का हाथ और आँ चेतन अन्यंत्रित होकर गिरी निचा और बरफ की सदर पर फिसलती चली उसका भैसे धरतराता जिसम आँखों में बह रही थी अविरल आसियों की धारा रसी भेको उसकी तरफ हट जाओ मुझे जाने दू चेतन पागल मत बनो आगे खत्रा है तैशत से कापती उटकर खड़ी हो गई रिचा सचिन मुझे बचाओ चर्मनाने लगी थी भरफ की धर समूची ही जील के गर में समाती चली गई थी रिचा छण बार पहले रोमान जो पर सननता में डूबे चहरोब सननाटा खिच गया नाई उफ अब नहीं बचेगी वो छोड़ दो मुझे जाने दो मुझे उधर बर्फ की सतय कच्ची है तुम भी मनना चाते हो क्या रिचा के प्राप्ती के साथ ही वहाँ पहुचा सब लोग पीजट जाएं उस तरफ जाकर बच्ची को बचाना मुझेल है क्योंकि पानी के अंदर जाने के बाद फिर बाहर निकलने की कोई जगा नहीं बचेगी यही बर्फ की पकी सतय को तोड़कर वहाँ पहुचना होगा ठाक ठा गया ओ अत्ते देख ठंडे पानी के कारण इसका तो जिस्मी नीला पढ़ चुका है कहीं लड़की बेहोश हो चुकी है अभी जिन्दा है इसे फोरना अस्पताल पहुचान होगा कोई उपस्ते प्रतेग व्यक्ति ईश्वर से उस मासूम की जान की खैर मना रहा था और वो मेरे हाथ से छूट गई थी तुमने उस कुट्टे को क्यों मा डाला था क्या मतलब मतलब साफ है रिचा ने तुम्हारे साथ दो बार शैदानी की केवल शैदानी और तुमने इस अपमान का बढ़ला लेने के लिए रिचा को आज मारनी की कोशिश की है ये जूट है मैं करना क्या चाहता है अरे सचिन चेतन तुम दोनों भी आए हो फिर कहा चल दिये तुमारे पापा भी ऑफिस से आने वाले है चेतन अभी लोटता हूं मा कहां ले जा रहे हो क्या कर रहे हो इस पुटले का क्या करना चाहते हो सब बताऊंगा पुल के किनारे पर आखड़ा नीचे अभी बताऊंगा चेतन की नीली आखों में सुर्क रेकाइन रिष्टी गोचर होने लगी थी और अनायासी उसने हातों में थमा पुटला नीचे फेक दिया और पुटले के अनायासी गिरने के कारण बस का ड्रैवर बुरी तरह से हलबढ़ा गया बच्चा पुल से करने की कोशिश की तो उस्पतले के स्थान पर तुम भी वहाँ पड़े हो सकते हो मुझे ये बास समझाने के लिए तुमने दर्चनों लोगों को मौत के कगार तक पहुचा दिया चेतन और भीतर प्रवेश के साथ ही चेतन की निगाए ठिटक गई हूँ सोर चेतन सचिन ज जाने कितने लोग उफ मैं तुमसे कुछ पूछ रही हो चेतन और मुझे जवाब चाहिए ये क्या हो रहा है शीतल तुम दोनों जाओ और सारी बाते सुनका दिमाग अंत्रिक्ष में चक्कल लगाने लगा था अनंद का नहीं चेतन ऐसा नहीं कर सकता वो तो किसी सहथिक ब चेतन तुम्हें अपने आपको बदलना होगा वरना बहुत भ्यानक अंजाम होगा तुम पर कोई मुसीबत आए तो मुझे बरताशना होगी आखों मैं वहीं इंसक बाव लिये पल्टा चेतन सचिन तुमने डॉल्फिन पीक के बारे में सुना है क्यों तुमने ये इस अचानक क्यों पूछ रहे हो सुना है डॉल्फिन पीक से अगर कोई गिड़ जाए तो उसकी लाजबी नहीं मिलती हां कहां जा रहे हो मैं मा के साथ डॉल्फिन पीक घुमने जा रहा हूं आज और अभी विस्पोर्ट सा हुआ सचिन के मस्तिष्क में क्या इसलिए क्योंकि वहां आंटी के साथ नहीं जाओगे चेतन तुम मुझे वहां जाने से नहीं रोक सकते रोक सकता हूं मैं आंटी को सब कुछ बता दूँगा नीली आखों में आने लगे वही खौफनाग भाव हट जाओ तुम मुझे पर चाकू चलाओगे बास की तरह जप्टा सचिन और आप तुमारी कोई शातानी सफल नहीं होने दूगा मैं चेतन नीचे गड़ता ही चाकू चेतन के आज से चूट किया चेतन पुना चप्टा चाकू पर और इसी पर सचिन ने भी उस पर चलांग लगा दी इसके हाथ चाकू लग गया तो ये मुझे भी मारे विना नहीं छो और इस बार सचिन नहीं उठा लिया चाकू चेतन अब तुम कोई हरकत नहीं करोगे वर्ना तबी उस ठोकर से उचल पड़ा सचिन तुम केसे भावते अनंद के चेरे पर मैं जानता था कि मेरा चेतन कोई ऐसी वैसी हरकत नहीं कर सकता वैं शातानी भी तू नहीं कियोगी जिससे कई वहानों के दुरगटना करस्त हो जाने से कई लोग घायल हो गए आँ नहीं अंकल अपनी आंटी के आने तक तुम चुपचाप पड़े रहा हो एदा शेतन की आवास पर ठेटग गई थी शीता है तुम माँ क्या तुम इसी वग मेरे साथ डॉल्फिन पी चल सकत हो मुझे तुम से कुछ कहना है और प्लीज इंकार मत करना ओके आओ डॉल्फिन पीक यहां से अधिक दूर नहीं है और वैदिशी देखते सचिन की कनपडिया संसनाने लगी नहीं नहीं आंटी आंटी रुख जाई आंटी काश की शीतल देख पाती चेतन की आखों में हिल लेना चाता है उफ नहीं डॉल्फिन पीक काउचेतन क्या कहना है मा सचिन सच जानता है मैंने उस कुट्टे को जान से मार डाला क्योंकि उसने मुझे हरानी की सौरी डरानी की कोशिश की मुझे इसके कारण चोट पहुचे मैंने रिचा को बर्फ के पानी में डुबो देन नहीं चलता नेरी यांकों में सुर्ग डोरे खिशने लगेते इसलिए मैं तुम्हें यहां लेकर आयूं मा ताकी तो मैं यहां से नीचे फेक सकूँ चेतन चेहरा विक्रत और आथा छोटे चेतन का जाड़ी पर जाटकी मा का काम तुमाँ कर डालने को वे भारी पत्थर उठा लिया उसने लेकिन इससे पहले कि वे पत्थर को नीचे उच्छाल पाता रुप जा चेतन जपट पड़ा सचिन चेतन पर मुझे तो तेरी और से तभी सचेत हो जाना चाहिए था जब तुने कुट्टे की हत्ता कर डाली थी दौनों ही मौत के कागार पर आप पहुचे थे सचे नाज तेरा भी कसा खत्म कर दूँगा तुझे भी धकेल दूँगा डॉल्फिन पेक से और सैसा दौनों ही लडगा डॉल्फिंग वैली की ओर उफ आ इसी बलजबट पड़े वे दो हाथ उन दौनों की कलाईयों का दबोचने और नई उफ उस समय तक उपर आ चुकी थी शीतल और पसीने जिन नहा गई थी उफ मैं दौनों को एक साथ उपर नहीं की सकती और दौनी मेरे हाथों से फिसले जा रहे हैं ओ नो मा मुझे बचाओ आंटी आह मैं क्या करूँ मेरे बच्चों सीने में दवा हिर्दय छलनी हुआ जा रहा था उसका एक तरफ उसका खून था और एक तरफ वो जिसने उसकी प्राण रक्षा की थी आंटी मा किसे बचाती वो किसे छोड़ देती और अंथता कुछ सोस्ते सोस्ते जबड़े बिच गई शीतल के अगर मुझे कुरबानी देनी पड़ी तो मैं चेतन की दूंगी मा अंटी एक लंबी चीक गुंस्ती चली गई चेतन की डॉल्फिन वैली की बिहानक गहराईयों में खोता चला गया चेतन पचंड लहरे अपने आगोश में समेट करना जाने कहां बहा ले गई चेतन की लाश को जी हां लाश क्योंकि दम तो वो बीच रामई तोड़ चुका था सचिन को उपर खीचने में सफल हुई शीतल आंटी आपने अपने चेतन को मार डाला उसे मार कर मुझे बचा लिया आपने आंटी फफफख पड़ी शीतल मैंने उसे मारा नहीं है बेटे उसे मारा नहीं है मैंने तुम मैंसे किसी एक को ही बचा सकती थी मैं और मुझे शमा और मुझे लगा कि चेतन से अदिक तुमें बचाना शेसकार होगा मेरे लिए तुमीं मेरे बेटे हो सचिन समाब तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं समाप करते हैं किंक कॉमिक्स के किसी अगली कॉमिक्स में अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद